नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील कुमार और स्वागत है आपका इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि Alice Blue में हम अपने होल्डिंग्स को कैसे बेच सकते हैं। अगर आप अपनी होल्डिंग्स को बेचने जा रहे हो, जैसे हम पोर्टफोलियो सेक्शन में जाते हैं, फिर होल्डिंग्स में जाते हैं और मैं इसको सेल करने, स्क्वेयर ऑफ करने की कोशिश करता हूँ होल्डिंग्स को मार्केट पे, तो यहाँ पे देखिए मुझे यहाँ पे एरर आ रहा है, play please configure your TPIN to place order. ठीक है, तो इसके लिए हमको पहले कॉन्फ़िगर करना पड़ता है अपना TPIN. तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपना TPIN ढूंढना पड़ेगा। आपका TPIN होगा आपके ईमेल आईडी पे आपका TPIN भेजा जाता है। आप अपने ईमेल आईडी में लॉगिन करोगे तो वहाँ पे आपको Alice Blue का TPIN ढूंढना होगा, सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो सिंपली आपने यहाँ पे क्लिक करना है अपने प्रोफाइल आइकॉन पे, उसके बाद अपनी आईडी पे क्लिक करना और यहाँ पे देखिए चेंज TPIN, फिर यहाँ पे क्लिक कर लेना। यहाँ पे आपको अपना Demat account का नंबर एंटर करना है और फिर अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना है और नेक्स्ट करके आपको एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डाल के आपको कंफर्म कर देना है और आपको आपका नया TPIN आपके ईमेल आईडी और मोबाइल पे भेज दिया जाएगा। अगर आपको अपना Demat account नंबर नहीं मिल रहा है तो उसके लिए आपको पर्सनल में जाना है और यहाँ पे इसको सिर्फ कॉपी कर लेना है। ये आपका Demat account का नंबर होगा, इसको आपने यहाँ पे पेस्ट कर देना है सिंपली। यहाँ पे आप क्लिक करके कंट्रोल वी प्रेस करना, आपका यहाँ पे Demat account नंबर यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। फिर पैन कार्ड नंबर एंटर करना, नेक्स्ट पे क्लिक करना, ओटीपी आ जाएगा, फिर आपको नया TPIN मिल जाएगा आपका। अभी हम देख लेते हैं कि होल्डिंग्स को सेल कैसे करना है। उसके लिए हम पोर्टफोलियो सेक्शन में जाएंगे, फिर होल्डिंग्स में जाएंगे। यहाँ पे देखा आपने एरर आया था, मैं स्क्वेयर ऑफ किया तो इसके लिए सक्सेसफुली सेल करने के लिए हमने यहाँ पे देखिए ऑथोराइज का बटन दिख रहा है, इस पर हमने क्लिक कर लेना है। यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपने शेयर सेलेक्ट कर लेने हैं जो सेल करने हैं आपने। जैसे हम अभी ट्राइडेंट सेल करके देखते हैं, मैंने इसको सेलेक्ट किया, अभी मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ऑथोराइज पे। अभी कंटिन्यू टू CDSL हम इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे अभी देखिए हमें अपना TPIN एंटर करना है। जैसे कि मैंने बताया TPIN आपको आपकी ईमेल आईडी पे मिलेगा। आपको मैंने रीसेट करना भी बता दिया, आप रीसेट भी कर लेना। अभी मैं अपना TPIN एंटर करता हूँ। यहाँ पे TPIN एंटर करने के बाद मैं यहाँ पे कंफर्म वेरीफाई पे क्लिक करूँगा। अभी आएगा ओटीपी मेरे मोबाइल नंबर पे, वो एंटर करना है यहाँ पे। अभी हमने वेरीफाई करना है। सॉरी, ओटीपी मैंने गलत एंटर कर दिया शायद। अभी वेरीफाई, ये ओटीपी आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे आता है।
That is it. ऐसे करके आप सेल कर सकते हो अपने शेयर्स होल्डिंग्स को Alice Blue में। अभी हम यहाँ पे स्क्वेयर ऑफ करेंगे। अभी मैं यहाँ पे मार्केट पे एग्जिट करने वाला हूँ, तो यहाँ पे मैंने मार्केट सेलेक्ट कर लिया। क्वांटिटी आप जितनी चाहो वो सेल कर सकते हो। मैं सारे के सारे ट्वेंटी शेयर्स हैं मेरे पास, तो मैं ट्वेंटी सेल करने वाला हूँ। अभी मैंने सेल पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे देखिए हमने अपनी होल्डिंग्स को सक्सेसफुली सेल कर दिया है। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आपको इस चैनल पे बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस मिलेंगे। और एक और बात मैं बता दूं, हमारा जो risk to reward ratio calculator हमने अपनी वेबसाइट पे लॉन्च किया है वो यूज़ करना मत भूलना। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, जैसे हमारा ये risk to reward ratio calculator है, इसको आप यूज़ कर सकते हो अपना एंट्री प्राइस और एग्जिट प्राइस डिसाइड करने के लिए। जैसे यहाँ पे ये हमारा risk to reward ratio calculator है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा। इसमें क्या होता है कि ये आपको अच्छी तरह से बताएगा कि कैसे आपने एंट्री लेनी है, कैसे आपने एग्जिट करना है। क्या होता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कोई ट्रेड आपने लेनी है, कोई भी आप जब ट्रेड लेना लग, लगते हो इंट्राडे में, तो वहाँ पे अपना रिस्क लिख देना। जैसे पाँच सौ रुपया मान लीजिए, मान लीजिए किसी रिस्क ट्रेड में आपने पाँच सौ रुपये रिस्क लेना है, तो ये कैलकुलेटर आपको पोजीशन साइजिंग में हेल्प करेगा, पोजीशन साइजिंग और रिस्क मैनेजमेंट में हेल्प करेगा। मान लीजिए अभी शेयर का प्राइस है जिसको हमने बाय करना है, उसका प्राइस चल रहा है हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, I am sorry, मान लीजिए जहाँ पे आपने एंटर करना है, मतलब मान लीजिए कोई शेयर को आपने एंटर करना है, बाय करना है या सेल करना है एक सौ दो रुपये पे, और आपका स्टॉप लॉस रखा है आपने सौ रुपये उस शेयर में, तो आपका रिस्क है पर ट्रेड पाँच सौ रुपये। अभी आप कैलकुलेटर पे क्लिक करोगे तो आपको ये बता देगा कितनी क्वांटिटी आपने बाय करनी है। अकॉर्डिंग टू your risk आप मान लीजिए यहाँ पे आपको ढाई सौ क्वांटिटी आप बाय कर सकते हो। इसी तरह अगर आप नए ट्रेडर हो, आप जानते होगे कि आप अप्रॉक्सीमेटली क्वांटिटी ले लेते हो और बाद में जितना डिसाइड किया होता है लॉस उससे ज़्यादा हो जाता है। ये कैलकुलेटर आपको ऐसा नहीं करने देगा, आपको हेल्प करेगा अच्छी तरह से रिस्क मैनेजमेंट में। तो ये कैलकुलेटर यूज़, यूज़ ज़रूर करना। यहाँ पे देखिए आपको क्वांटिटी बता दी, यहाँ पे टारगेट भी बता रहा है आपको, अप टू फाइव टारगेट बताएगा, वन रेशो फाइव टारगेट बताएगा। ये कैलकुलेटर जरूर यूज़ करना, इस पे मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बनाया है, वो वीडियो देखना आपको और आपको इस कैलकुलेटर की इंपॉर्टेंस पता चलेगी। Okay, thank you very much for watching this video. अगर आपका कोई क्वेश्चन है जैसे होल्डिंग्स को सेल करने के लिए रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you very much for watching this video.